शिव महापुरान की कत्था करती है घर का बुजुर्ग जब भी भी कोई पूजन पार्ट अराधना करता है तो वो संपोन विश्व के कल्यान के लिए अर्थात पूरे परिवार के उद्धार के लिए करता है किसी एक केली नहीं करता हो संपोन परिवार के पूरे परिवार के आप अगर परशुपती वरत कर रहे हो माना आपने किसी एक लक्ष को मान कर कर परशुपती वरत कर आपने कोई एक लक्ष मान कर कि मुझे नोकरी के लिए करना है कि मुझे संथान के लिए करना है कि मुझे मुझे घर के लिए करना है कि मुझे परिवार के लिए करना है आपने लक्ष मान करना है पर भले आपने एक लक्ष मान कर करा परन्तु वो जो ब्रत आप कर रहे हो जो ब्रत आपने धारन करा है उस संपून परिवार में कुछ ना कुछ फल जरूर देगा केवल एक फल देने क के लिए ब्रत नहीं होता, संपून फल को देने के लिए ब्रत होता, साधना, ब्रत, उपवास, भजन, यह संपून जगत के तरह हैं, आप और हम, श्युमाह पुरान की कथा को शवण कर रहे हैं, दिखिए, शंकर बगवान पर अगर एक लोटा जल्वी हम समर्पित कर रहे है एक लोटा जल्वी हम बाबा देवदिव महादेव को चड़ा रहे हैं, समर्पन कर रहे हैं, एक चावल का दाना भी हम देवदिव महादेव को चड़ा रहे हैं, या एक बेलपत्र भी हम बगवान शंकर को चड़ा रहे हैं, तो हमारा तो कल्यान होई ही रहा है, हमारे परि विश्व का, तो विश्व का कल्यान कैसे होगा, संपून जगत का कल्यान कैसे होगा, आप जो भगवान की बक्ती में डूबे हुए हो, आप जो परमात्मा की स्मर्ण में डूबे हुए हो, आप जो भगवान की अविरल बक्ती की और अगरसर हो रहे हो, आप भगवान के भज से ओ बावा तेरी भरों से हवा विच उड़ती जावागी बामा दोरहत को छटी नामें लखी जावागी बोले मैं तेरी पतन ओ बावा मैं तेरी पतन हवा विच उड़ती जावागी बावा दोरहत को छटी नामें कटी जावागी ए बावा तेरे भरों से पर जी रहे हैं तेरे बल पर जी रहे हैं तेरी कृपा से जी रहे हैं और तेरी कृपा जब होती है तब जाकर संसार का कोई मनुष्य कोई कर्म कर पाता है आवाज ठीक नहीं आ रहे हैं भटेरे मास की तरह रहे हैं देखें सत कर्म की और जब बढ़े और जब सत कर्म की और हम बढ़ते हैं भगवान की अविदल भक्ति की और जब बढ़ते हैं तो परमातमा सारे मार्ग अपने आप खोलता चले हैं जितने मार्ग हमारे बंद हैं आपको एक बात कहीती आप लोगों के स्मरण में होगी पहले की कथाउं में कहा कि मंदिर में जाड़ू लगा देने से मंदिर का जो निर्माले है निर्माले मतलब जो बगवान पे चड़ी हुए फूल पती सामागरी है इनको उठाकर विसर्जन में रख देने से या कहीं ले जाकर विसर्जन कर देने से या मंदिर में थोड़ा सा भी जीवन में कोई फेलारा पड़ा हुआ है कोई कच्रा पड़ा हुआ है कोई सामागरी पड़ी है उठाकर रख देने से हमारे जीवन में अगर कोई बोज है हमारी जिन्दगी में अगर कोई दुख पाहड जिलसा तूट रहा है तो वो दुख अपने आप तल जाए अपने आप उस दुख को टालने के लिए कहीं नहीं जाना वो दुख अपने आप तल जाए एक बात और इस मन में रहे घर में अगर गव माता है घर में तुलसी का पोधा है और घर में अगर तुमारे बुजुर्ग विराजमान है घर के माता पिता है घर के कोई ब्रद दादा दादी है घर का कोई भूड़ा वेक्ती आपके सांथ में रे रहा है तुलसी का क्यारा है या गवमाता है तो शिव महापुरान की कथा करती है जब जिन्दगी में कोई भी दुख तुमारे घर के दरवाजे को टच करता है उससे पहले ये तीन जो तुमारे घर में हैं तुलसी का क्यारा गवमाता और घर के बुजुर्द इनके स्वास्त में अपने आप गरवडी होना प्रारमब हो जाती है किस-किस में तुल्ची का क्यारा मुर्जाने लगेगा तुल्ची सुखने लगेगे किती भी बारीशो थोड़े दिन अच्छी रहेगी फिर वापिस मुर्जा जाएगी चार मैना सावन भादों कुमार करती तुल अच्छी रहेगी फिर वापिस को मुर्जा जाएगी मतलब जरूर घर में कुछ न कुछ दुख आने वाला गउमाता बार-बार बिमार कड़ रही है गाये तुमारे घर में है वो चारा नहीं खा रही है पानी नहीं पी रही है उसको कोई तकलिफ हो रही है समझ लेना कि घर में कोई दुख आया होगा उसने अपने उपर ले लिया होगा घर के बुजुर्द, घर के माता-पिता घर के बयो, घर के ब्रद ये जो घर में जो बड़े होते हैं ये दिन बर बेट कर टीवी के समने भले शुकुराण सुनते हो भजन करते हो, किर्टन करते हो, मंत्रमाला करते हो घर के बच्चों का, घर के बेटा-बेटी का घर के परिवार के ब्यक्ती का सारा दुख ये अपने मात्रे पर ले ले जब घर का बुजुर्द, गउमाता और तुलसी का पोधा ये अपने मस्तक पर सारा दुख ले लेते हैं तो हमारे घर का, इस प्रत्वी का बयो, ब्रत, बड़ा है कौन? क्योंकि जितने भी देव हैं, वो केवल देव हैं देवताओं का भी घर का अगर कोई बड़ा है तो वो महादेव है तो हमारे जीवन में अगर दुखाता है तो अगर सिर्फ जहलता है तो मेरा महादेव है हमारे जीवन के दुख को अगर जहल रहा है तो वो देवती तो महादेव है कल्वी कथा में कहा था मरत्यू निश्चित है आएगे कब कहां कैसे काल सामने आकर खड़ा हो जाए इसका कोई समय निश्चित नहीं पर मिश्रा जी ने लिखा कि बाबा की भक्ति किसको कहते हैं शिव स्मर्ण में हमारा पूरा परिवार गाड़ी में बेटे बेटे बाबा को ही याद कर रहा था बाबा का ही भजन कर रहा था गाड़ी तो गई शोरूम पर पड़ी है पर शिव कर्पा से हम सब स्वस्त हैं यही शंकर की कर्पा है इससे बढ़तर हो क्या चाहिए करुना उसकी हो दया उसकी उसकी कर्पा में ना संसार में है लोग करते हैं कि संकर कर क्या करता है हम करते हैं कि जिस दिन तुमारी दुख का घड़ी हो जिस दिन तुमारा कष्ट का समय हो उस दिन एकान तुमें बेट कर मेरे कालदी पती महाकाल को मेरे काशिविश्वनात को मेरे कुवरिश्वर महादेव को मेरे बाबा देव अधिद्यों महादेव को दिल से याद करना दुख की वो घड़ी आएगी जरूर टच होकर कब निकल जाएगी मालूम नहीं भड़़पाएगा और जिवन साथ हो जाएगा यह निश्चित है नहीं कि नहीं आएगा शिवक कि क्रिपा भी ना संसार कोई पत खड़ा हो जाएगा आप दिल से कारो दोस्तों हम शिवके बहों से एक एक शिवकों से ज्यादा अप्री है सत्य और निश्च कपट भाव से करीबें भग्री चलो चलो बहुत दिन से आप लोग भगवान संकर को चंदन लगा रहे हैं कितने जो रोज भगवान के मंदर में जाकर या हक्ते में दो बार जाकर या चार बार जाकर चंदन लगाते हैं लगाते हो ना बगवान शिवकों चंदन किसलिए लगाया जाता है शंकर भगवान हम पीले चंदन की बात कर रहे हैं कि पीला जो चंदन है वो गिसकर भगवान शंकर को किसलिए लगाते हैं तो कहा चंदन लगाने के दो कारण एक भगवान को चंदन इसलिए लगाया जाता है कि उन्होंने जो विश्ष पिया था उसकी तपन के कारण उनके मस्तिश्क पर चंदन लगाया जाता है जिससे वो तपन विश्की मेरे देव अधीदेव महादेव को नहीं और दूसरा चंदन लगाने का कारण क्या बताया तो कहा दूसरा चंदन लगाने का कारण बताया कि कि हमने अगर कोई पूजन में भगवान की पाट करने में, पूजन करने में, बजन करने में, इसमरिन करने में, कीरतन में, हमने भगवान के मंतर जाप में, अगर कहीं कुछ थोड़ा बहुत भी दिखावा कर दिया हो, या चल कर दिया हो, या कोई कपट कर दिया हो, तो हम उस को दोश से मुक्त हो जाना है इसलिए हम शंकर भगवान को निश कपट भाव का चन्त नहीं है कि इसमें कोई कपट का काम नहीं कोई कपट नहीं उसमें कपट का कोई इसलिए सायत शुमाह पुरान की कथा में बारंबार कहा जाता है शंकर भगवान के पावन करसंगों में बारबार कहा जाता है राम कथा के अंतरगत बारंबार पंश्वन करते है कि भगवान को पाने के लिए निरमल मन सो मुही मुही छल छेतर कपट ना भावा भगवान की कथा करती है कि मुझे निश्ट कपट भावुस आपके पास में कुछ है कि नहीं है यदि शंकर भगवान की कथा करती है आपके पास में कोई वस्तू है तो आप भगवान को समर्पित करो नहीं है तो छोड़ो शिव उसको सिकार कर ले ले एक प्रसंग आता है एक प्रसंग में आता है बांदाउगड के राजा महराज अबीर से जो भगवान शंकर के उपासक और उनकी धर्म पत्नी वीर सिंग की धर्म पत्नी वो भी शंकर मंदिर में जाकर निध्य परती भगवान शंकर के शिविलिंग के उपर चंदन का लेपन करती बांधोगड के राजा वीर सिंग की पत्नी और वीर सिंग दोनों शिव के उपास थे दोनों दुनिया के लोगों ने बेद कर दिया कि ये संकर जी वाले हैं ये राम जी वाले हैं ये करिशन जी वाले हैं ये देवी जी वाले हैं वो देवताजी वाले हैं, वो ये वाले हैं, वो गो वाले हैं, ये दुनिया के लोगों ने भेद कर दिये, पर भगवान के दरवाजे पर कोई भेद है क्या, और अच्छे से समझ लीजिए, गुलाब जामुन खाओगे, तो भी पेट में जाएगे, इमर्ती खाओगे, नि व निसे पहले हैं, अईठे चाहिए, पहर ये घंटे तक सोच रही है, महाराज नहीं क्या भो गैए इमर्वी कहीं, गुलाब ज्यूण खाओगे, वो भी पेट में गई, रोती खाओगे, वो भी पेट में गई, उसी तरहां राम कहो चाहिए, शाम कहो, चाहे शंकर कहो, चाहे दत्त कहो, चाहे देवी कहो, चाहे देवता कहो, जाना तो उसी के पास है, अच्छा ऐसा डिपार्टमेंट भी नहीं है, कि राम कहोगे तो राम के लिए ये इधर का डिपार्टमेंट जाना है, कृष्ण के लिए इधर का डिपार्टमेंट जैसे हिमर्ती खाई जाना पेट महीं है, गुलाब जमुन खाई जाना पेट महीं है, डिपार्टमेंट टेक ही है तो जाना होगा है, दुनिया के लोगों ने चल चल चल, दुनिया के लोगों ने थोड़ा सक चल चल करा, जैसे बर्ण में दुनिया को बाटा है वैसे कि वैसे दुनिया के लोगों ने धर्म को भी बाटने का प्रयास कर भगमान को भी बाटने का प्रयास कर पर भगमान करते हैं कि मैं बटा नहीं हूँ मैं तो वहीं हूँ आज भी हूँ और कल भी रहू राजा वीर सिंग की धरम पत्नी और राजा वीर सिंग की दोनों शंकर भगवान के उपास सके शिव की भक्ती का स्मरण करते हैं शंकर का गुलगान करते हैं शंकर की भक्ती में डूबे रहते हैं शिव भक्ती में डूबे रहते हैं राजा था धर्मात्मा उन्यात्मा था उसी नगर में बांधो गण में सेन नाई रहते थे जो सेना नाई वहां निवास करते थे खवास थे, नाई थे और वो भगवान की भक्ती में राम और कृष्ण की भक्ती में दामोदर की भक्ती में भगवान की भक्ती में डूबे रहते हैं आप देखिए ज़रा प्रसंग की और ज़रा इसमन करिये गा सेन नाई भगवान की भक्ती में डूबता है राम और कृष्ण की भक्ती में डूबते हैं भीर सिंग शंकर की भक्ती में डूबे रहते हैं अपना राजपाट चलाते रहते हैं संपोर्ण राजपाट का सुकर दोगते रहते हैं सेन नाई प्रति दिन आता है राजा के नक काट के जाता है केश बना कर जाता है दाड़ी बना कर जाता है शरीर की मालीश कर कर जाता है आज राजा वीर सिंग की धरम पत्नी गई थी शंकर जी के मंदिर में और सेन नाई थे घर पर घर के सामने से निकल रही थी भजन की टोली भगवान का बजन करने वालों की टोली आपके घर के सामने से कावड़ वालों की टोली निकलती है आपके घर के सामने से भजन वालों की टोली निकलती है डोलक मंजीरे की अवाई डोल की अवाई जब कानों में जाती है आई नि कहीं डेवादीद्य महादेव से हम परातना करते हैं कि Bíamos मेरे पर भी कृपा कर तरहेंगा ऐसी क्रपा करना मुझे पर की मेरे आजया करना। और तेरी कृपा से साूंगा तेरी दया से साूंगध बाबा देवाधी तरह से विंती करो मेरे भोले दयातर ना मैं तेरे भरो से हूँ मैं तेरे भरो से हूँ वीर सिंग की धर्म पत्नी भगवान संकर की अरादना कर रही है वीर सिंग भी शिव की अरादना में लगा रेने वाला है और सेन नाई सत्संग में डूबने वाला संकिर्तन में डूबने वाला सेन नाई भगवान की अवीरल वक्ती में डूबने वाला सामदे से किर्तन मंडली जा रही थी उसमें शामील हो गए प्रती दिन समय पर राजा की मालिश करने जाते थे राजा के केश काटने जाते थे और बल बनने के लिए नकुन काटने जाते थे आज संग मंदली में डूब गए नहीं जा पाए पत्नी को ये अंदाजा था कि मेरे पती को क्रोध बहुत आता वीर सिंग को क्रोध बहुत आता जिसका पती क्रोध बहुत करता है ना पत्नी पहले से उसके लिए सबस्मान तयार करके रख देती है नाने जाएंगे ये टाविन रखा है आएंगे ये कपड़े रखें गड़ी ये टेविन पर रखी है समान ये यहां पर रखा हुआ भोजन करने बेटेगा तो पत्नी सारी विवस्ता कर देगी ये समान यहां रखा है वीर सिंग की धरम पत्नी संकर जी के मंदिर पर जब गई चंदन बाबा को मल रही थी सेन नाई का भजन इतना प्रवल था कि वो सत्संग में लग गए और संकिरतन में लग गए और भगवान के भजन में ऐसे डूब गए कि आज राजा की ना तो मालिश करने गए ना बाल काटने गए अब संकर भगवान तुरंत भगवान कृष्ण के पास आपर बोले कि हमारा भक्त तो लगा हमारी सेवा में तुमारा भक्त लगा तुम्हारी सेवा में आज एक काम परो या तुम में खवास बनो हो या तुम खवास बनगा अब दोणों में से कोई एक खवास बन जाए कोई एक नाई बन जाए भगवान कृष्ण ने कहा शंभो, है मेरे बाबा, है ओगरधानी, है भोले नाथ, है तरकाल दर्शी, है देलाशी, है अभिनाशी, है करुणा करने वाले, है मेरे दातार आपने पूरे संसार को बहुत कुछ दिया और मैंने कई वार आपसे प्राथना करी कि जिसे भगवान विष्णू रूप ले लेते हैं, चोविस आउतार भगवान विष्णू ने धारण करे हैं, तो भगवान करते हैं, ऐसे ही कुछ आउतार आप भी धारण करो पर भगवान संकर करते हैं कि भगवान विश्णु रूप बनाकर प्रत्वी पर प्रगट हो सकते हैं जन्म ले सकते हैं संकर भगवान कर रहे हैं मैं तो पहले से ही प्रत्वी पर विराजमान हूं तो मैं रूप कैसे रख सकते हूं मैं केसे रूप रख रहा रूप रूपिया जानके रूपिया और बेहरूपिया इन दोनों में एक अंतर भारी है क्या क्या रूपिया में और बेहरूपिया में एक अंतर भारी है रुपिया और बहरुपिया में अंतर ये है कि रुपिया कभी कभी नीचे गिरता है और बहरुपिया किसी के कहने पर भी कभी भी गिर सकता है उसमें एक अंतर भारी है रुपिया कभी कभी नीचे गिरेगा पर जो बहरुपिया है ये बार बार रूप बदल कर राम बार बार रूप बदल कर कला पकड़ा बहुत जादा बार बार रूप बदल कर कभी भी ये गिर सकता रुपिया और बे रुपिया में एक अंतर बाएं वह बड़ा पतर्वल है बहुत बुरा शिव जी करें हैं कि मैं बार बार रूप बदन नहीं सकता मेरे बस्ती बात नहीं है اور मैं आता हूं तो किसी का अपना बन कर आता हूं अब मैं करूं तो करूं क्या क्योंकि मैं मर्तिव लोग में रहता हूँ पर शंकर भगवान ने कहा मेरा नारायन मेरा पुश्णु मेरा नारायन उनको तो वर है कि वो जगत के कल्यान के लिए कभी भी प्रगट रो सकते हैं आप जाओ भगवान कृष्ण स्वयम सेन नाई का रूप रत कर गए और राजा की मालिश कर रहे हैं जरा ध्यान देना किसके बल पर सेन नाई भजन कर रहे हैं उनका काम भगवान कर रहे हैं हम हमेशा कथा में करते हैं कथा करवाने वाला कौन है देव अधिदेव महादेव कथा सुनने वाला कौन है देव अधिदेव महादेव कथा बाचने वाला कौन है देव अधिदेव महादेव तो यहां जितने भी लोग कथा श्रमन कर रहे हैं आस्ता चैनल पर जितने लोग क तो हम तो कहेंगे करवाने वाला भी शिव है, सुनने वाला भी शिव है, और बाचने वाला भी शिव है, इसके सिमाज कोई नहीं है, क्योंकि आप और हमारी सामरता ही नहीं है कि हम आगे बढ़कर कुछ कर सकते। सेन नाई किर्टन में डुबे हुए हैं और उनकी जगा पर भगवान विश्णू भगवान नरायन राजा बीर सिंह के शरीर की मालिश कर गई अब बीर सिंह की मालिश हो गई तो उन्होंने विचार करा आज तो सेना नाई ने गजब काम करा इसका हाथ में क्या होगा अच्छा जो काम तुम्हारा नहीं हो रहा हो और वो एकदम कोई आए और तुम्हारा काम हो जाए तो तुम सोच में तो पढ़ जाओगे इत्ते दिन से अठका था इत्ती बार मैंने प्रयास करा पर नहीं हुआ तो एकदम कैसे हो गया समझ में नहीं आया आखिए इतना जंदी काम हुआ कैसे हो तो वो काम किसी दूसरे ने नहीं करा वो काम करने वाला अगर बीर सिहीं की मालिश करने के लिए मेरा नारैन आ सकता है तो विश्वास पका रखना तुम्हारे दुख को हरने के लिए भी मेरा विश्वनाद आ सकता आएगा सेना नहीं लगे थे सेन नहीं लगे हुए थे भजन में और भगवान कोच गए भी जिसे कि आज इनके हाथ में सक्क्या होगा पूरे नगर में बात थेल गई और सेन नहीं को याद आया और भगवान राजा की मालीश करना थी मैं तो भूल गया उसने पेटी उठाई चल दिया जैसे ही पोचे दर्माजे पर तो दुवार पहलों ने कह दिया वावा आज तो तुम्हे मुद्रा मिलेगे आज तो तो तुम्हे खूब निच्छावर मिलेगे ओहो लग गया सेना नहीं को आज खांसी की सजा मिलेगे क्योंकि मैं तो आया ही था जो राजा के सामने पहुचे राजा ने अपने गले की कंटी उतार कर दे दी सेना गजब का तुमारा हाथ आज क्या मालिष करी तुमने पूरी धकान एक हाथ रखा और मिट गई समझ में नहीं आया अब सेनाई मन में सोचे कि मैं तो यह थाई मालिष को ने करी राजा के गले की माला सेनाई ने उतार कर राजा को वापिस दे दी और दोड़ कर गया जिस माला को सेनाई भशता था उस माला को उठाया और उस कीर्तन मंडली में जाकर बेट कर भगवान नारेन के सामने जाकर सेनाई करते हैं मेरे कारण तुमको राजा की मालिष करने जाना पड़ा तुम ही गए थे ना सेनाई ने जैसी भगवान विष्णू से कहा सारे संत हसने लगे कोई भगवान किसी की मालिष करे क्या सेनाई बोलने लगा जूड बोलना मती हिमान दारी से बोलो मालिष तुम नहीं करी है न भगवान की मूर्थी में से आवाज नहीं आई इत्ती देर में एक संत बोला अगर तू मालिस्तर कराता है तो तेरे हाथ में तेल लगा होता है अगर नरेण के हाथ में तेल लगा होगा तो समझेंगे कि सेन नई की जगा भगवान मालिस्तर में अगर नरेण के हाथ में तेल लगा होगा मालिस्तर का मेरे भागवान विष्टू के हाथ में आ रहा है ब्रामन, छत्रिय, वैश, शुद्र इसमें तो दुनिया के लोगों ने बटा था परमात्मा के सामने कोई नहीं बटा परमात्मा के सामने तो केवल एक सनातन धर्म में तुम पेदा हुए हो सनातनी बन कर पेदा हुए हो हमारे भारत की भूमी पर तो एक बाल बनाने वाला सेन नाई भी कटिंग करने वाला गाड़ी बनाने वाला एक सेन नाई भी भगवान का इतना प्रिय था कि भगवान उसके लिए सेवा करने चले जाते थे वो नाई साधरन नहीं था हम कई बार कखा में कते हैं जो सेन समाच के हैं नाई समाच के हैं जो खवास आधिक में आते हैं उनसे कहेंगे तुम्हें जिन्दगी में कभी यह मत सोचना कि तुम दाड़ी कटिंग बनाते हो अरे तुम्हें जिंदकी में सबसे जाला गोरव महसुस होना चाहिए तुम्हें वो आनंद की अनुभूती होना चाहिए कि भगवान नरेण ने तुम्हारे लिए एक आउतार लेकर मालिश करने के लिए गाय थे तुम्हारे लिए तुम्हारे ली तुम्हें तो और भोरो महसुस होना चाहिए किसके लिए पर्मातमा नहीं रित नाधरन स्वांद है और उसकी भक्ती में अगर बले है तो भगवान परगट होता है भगवान सामने आता है वो तो दुनिया के लोग बले के दें ये जाद बुरी, वो बात बुरी, ये बुरा, वो बुरा, पर मेरे भोले नात की आगे, मेरे शंबू की आगे, सब बराबार है, उसके लाखो दिवाने बड़े से बड़े, उसके चरणों में कंकरमाती से बड़े, कोई छोचा नहीं, उसके आगे कोई छोचा नहीं, उसके सब बहुत लोग कई जाती वालों की हसी उड़ा देते हैं कई लोग से नाई पर नाई पर कमेंट्स करना चालू कर देते हैं कोई अन्य समाच पर कमेंट्स करना चालू कर देता है पर शुमाह पुरान की कथा कहती है ये सब शंकर के हैं ये सब शिव के आनंद देने वाले हैं ये सब शंकर भगवान के कुश्प है हैं एक आनंद के अनुभूती कराओं अब तुम्हें एक अंदाज लगा कर बेटना भगवान राम की शादी हुई भगवान कृष्ण का विबा हुआ सबाय भगवान राम की शादी हुई सबाय भगवान कृष्ण का विबा हुआ सबाय भगवान विश्णु का विबा हुआ सबाय भगवान ब्रमा का विबा हुआ सबाय भगवान इंद्र का विबा हुआ सबाय तुमारे घर में भी शादी होती है तो सब VIP आते हैं भगवान की याँ शादी में सब VIP आये थैं पर संकर भगवान की सादी में कोई VIP आया था सबसे पहला Invitation card संकर भगवान में अगर किसी को दिया था तो संसान में जाके चुड़े लों को दिया था ज़िरा विचार कर लीज़े भूतनी को गणों को भूत प्रेत डाकनी को साचनी जितने सब को लिजा कर भगवाने निते श्रीश दिए सब को तो कहें तो कहें कंधे पे लेके जोली एक भूत दिल से बोला मेरा देव अधिदेव महादेव बहुत बी आईपियों को नहीं बुलाता मेरा देव अधिदेव महादेव मेरा इश्रम्भू मेरा तरकालजरशी मेरा कैलाशी मेरा अविनाशी तो अपने गणों को बुलाए भगवान की निभा में कभी नहीं होता कि ये बड़ा है कि ये चोटा है शिवजी के मंदिर में आप सवा लात बिलपत्र चड़ा रहे हो पचास लात बिलपत्र चड़ा रहे हो पाँच हजार बिलपत्र चड़ा रहे हो पच्चिस हजार बिलपत्र चड़ा रहे हो शंकर भगवान को उससे मतलब नहीं है जो एक चड़ा रहा है वगवान का ज़्यादा प्रिय है यह तंचड़ाएगा तो यह अप्रिय है ऐसा नहीं है उसके चरणों में जाकर बस किवल निवेदन कर देने पर भी सुख कानुभव हो जाता है आनन्द कानुभव हो जाता है और जीवन के कई दुख तकलिफ अपने आप मिट जाता है थोड़ा भी चड़ाया तो भी पहुत इसलिए आप लोगों को बार बार करते हैं एक लोटा जल सारी समस्या का हल जादा नहीं मिले तो एक बेल पत्र चड़ाता है बहुत ज़रूरी नहीं है कि तुम थेली भर कर ल आचार तुमारे यह महान अता है तो आचार एक कटोरी भर कर देते हो कि एक चमच से लेते हो जम के बोलो एक चमच अचार देते हैं कि यह सबजी नी समझ में आये तो भेरू तो आचार से खा ली दे बोलो सही है की गलत है सबजी एक भगोना ठीक है बगार कितना लगाओगे एक भगोना बगार कितना एक किलोस में तिल डा दो इत्तीसी जीरा, इत्तीसी राई थोड़ा सा नोन, थोड़ी सी मिर्जी बगार इतने बड़े भगोने में बगार इतना सा और पूरी दाल में स्वाद आ गिया वो इतने से बगार से इतना भगोना बरके दूद दही बनाने में जामन इतना सा जामन डाला एक भगोना दूद दही बन गया इतनी बड़ी थाली में चपपन भोग और इतना सा अचार धरदिया शॉआद आ गया उसी तरह भगवान यह नहीं करते कि भगोना वरके बिलपतर लाना भगवान तो करते एक बिलपतर लेख पाराना उसको में स्वाद्धारवना मात्र एक बेलपत्र से भी स्वाद प्रवल हो सकता है एक चावल के दाने से भी शंकर प्रसन हो सकते हैं केवल उसको रिजाने वाला चाहिए केवल उसको रिजाने वाला और जब तक हम उसको दिल से नहीं रिजाएंगे तब तक वो नहीं नहीं पर सोना कितना भी किम्ती हो जाए उसमें सुगंद आईगी क्या नहीं वो भले 50,000 रुपे तोला हो जाए चाहे 40,000 रुपे तोला हो जाए चाहे 1000 रुपे जित्ता लाकों में हो जाए उसकी कीमत जरूर है पर उसमें सुगंद नहीं है फूल की कीमत नहीं होती पर उसमें सुगंद होती है उसी तरह तुम डॉक्टर बन जाओ पड़ लिखकर इंजीनियर बन जाओ कलेक्टर बन जाओ ASP बन जाओ तुमारी मर्जी पड़े बड़े से बड़े पत्पर C.A. तलेक्टर A.S.P. D.A.S.P. जिस पत्पर बेखना जा तुम्हें उस पत्पर बेखना जा तुम बढ़ाई करकर कीमती तो बन सकते हो सोने जैसे कीमत वाले भी हो सकते हो पर जब तक तुम्हें अपने परिवार के संसकार नहीं होंगे तब तक तुम्हें कीमत किसी का नहीं हो संसकार की सुगंद होना जाए फूल में सुगंद होती है भले उसके कीमत नहीं हो पर वो कीमत वाला बन जाता है मात्र सुगंद से सोने में कीमत होती है पर सुगंद नहीं होती है आबुशन सोने के भी बने आपुशन फूल के भी बने पर इसमें सुगंद है इसलिए ये भगवान को प्रिय है और आनंद है इसलिए करते हैं कि खोब करो लिखो खोब मेहनत करो कर्म करते जाओ कल भी कता में कहा था सब कर्म करो कर्म करने में पीछे मतटना कर्म करने में पिछे ना है खुब मेहनत करो और मेहनत के साथ में तेव अजी देव महादेव से विंती करते चले जाओ कि बाबा मैं तेरे भरोसे तेरे साथ तेरे भरोसे के भी ना कुछ जाओ जिस बेटी का गुंदान करा था आपको कि एक बेटी बेल्टी लेटर पर रहकर शुमाहपुरान की कथा सुनकर मस्तिष्क में चेतना आई थी आज वो बेटी कुबरिश्वर धाम को धोक लगाने आई है मैं निवेदान करूंगा वो बेटी धीरे से धीरे से राम से लाव जाओ वो बेटी आज कुबरिश्वर धाम कोची है जो अरदार तलिव जाओ जो बेटी लेटर पर थी शंकर की कथा सुनकर धिमाग की चेतना आई शिवक्रपा ही ऐसी हो जीवन का में तेरे भरों से हूँ मेरे भाब अतया करना में तेरे भरों से हूँ मादर उसका इसमन्ड कर ले अब जर विचार परों की वेल्टी लेटर पर पड़ा हुआ व्यक्ति और हेटफोन लगा देना और उसकी शवन शक्ती में जो कॉमा में पड़ा है और उसकी चितवर्ती में भगमान बापिस चेतना देना कोई दूसरा नहीं आता करने वाला कोई नहीं फिर कहेंगे एक डॉक्टर और है वो आता है कब जाता है पता नहीं हम तो इस व्यास पीट से रोज आपको मना करते हैं कि अभी हल निर्मान कारिक रारंब है चल रहा है यहां बेवस्ता इतनी नहीं है तो भी तुम लोग आते हो तो यह सी ओर वाले परदीब जी मिश्राध के बरोषए पर नहीं आते हो तो मेरे कुबिर बंढ़री के बरोषए पर आते हो उसको धोक लगाने के उसको प्रिणाम करने के लिए उसको नमेन करने के लिए सामर्ता हमारी नहीं है दिल से उसका भजन कर, इसमर्ण, बस मेरे बाबा को दिखावा प्रियन नहीं, आपने पूरे कोबरिश्वर ढाम में घुम कर देखना कहीं दिखावा नहीं मिलेगा तुमको, जैसा यहां से बोलते हैं, वैसा कि वैसे आपको मा मिलेगा, खेचडी परसाथ मिलेगा, धर्शन नहीं मूर्ती कंकरशंकर है, जो है सामने, जैसी वेवस्था है, आपकी है, आप कर रहे हैं, या जो है वो सामने, ये जजमान भी आये होंगे, तो इनको भी यह कहा होगा, आप आ रहे हो, वेवस्था जैसी मिल रही है, उसके अनुसार पाईएगा, उसके अनुसार रही है बस जो बाबा करा देगा उसके अनुसार दिखावान नी जो है सम शिव की कृपा ही है और आज मुझे बड़ी एक खुशी और है कि जो डूम गिरा था पंडाल गिरा था उस पंडाल में जिन जिन को लगी थी वो सब दीरे दीरे अपने घर की और जा रहे हैं एक बेटा हमीदिया से चुप्पी करा कर जिनको हमने प्राइवेट हॉस्पिटिल में बर्ती करा दिया था वो ठीक होकर आ रहे हैं कहीं बेटी हो जिनकी आँख के पास में टांके लगे हैं और सिर पे टांके लगे हैं कहीं बेटी हो तो हाथ ही लाईएगा या दिख रहे हो तो सम्म मेरे बाब अद्या करना वाकिक सब लोग बेठे रहो कोई खड़ा नहीं मैक कोचाओ बेक्टी के पास काई मेर को दिखने ही नहीं मेरे वरोसे हो शिवत भी ख्रिपा उदार दया करूना यह मूद है देखिए तुम साथ ताले में भी बंद हो जाओ काल अगर आएगा तो साथ ताले के अंदर भी आएगा यह निश्शित है पर हम उसके भरोसे पर जीते हैं तो वो थोड़ी मात्रा में आकर छूकर चले जाता है और भगवन कहीं न कहीं किसी भूत में आकर खड़ा हो जाता है वो आता जरूर है आपका अगर निश्वास है आपका अगर भरोसा है आपकी अगर दड़ता है तो वो आएगा जरूर निश्शित है मिले एक शिव कथा का बड़ा सुंदर एक संबाद है पंचाल देश का राजा सिहें केते हैं जो शंकर का भगत है शिव का अपासा करते है इसके दो शोक है एक शंकर जी के मंदिर में जाकर भगवान शिव के उपर रखी हुई निरमाले को भी सर्जन करना दूसरा शिकार करना अब शिकार करने भी जाता है मंदिर भी जाता है कई लोग हमसे प्रशन करते हैं गुरुजी एक बार बताओ कि गले में रुद्राच पेहना चाहिए हमने कहां पेहना चाहिए गले में तुलसी पेहना चाहिए हमने का बिल्कुल पेहना तो कई लोग प्रिश्न करते हैं कि यदि हम कहीं गलत जगा पर जा रहे हैं गलत जगा पर पहुँच रहे हैं तो हमारी तुलसी की माला हमारा रुद्राक्षा तो वहां अशुत हो गया ना शिवक अठाकर बगवान संकर का संबाद कर तुलसी और रुद्राक्षा गले के अंदर पड़े हुए हैं जिसे मीरा भाई के लिए भगवान ने फूल की माला को भी सर्पत को पुष्प बना दिया था जहर को अम्रप बना दिया था शिव महापुरान की खथा कहती है तुलसी और रुद्राक्षा आप जो माला पहने हुए हो आपके मुख में जो अन्नका भाग जाता है न वो भाग भी अगर कोई अशुद्ज से भी अशुद्ज है तो भी भगवान उसको शुद्ज बना कर अंदर प्रवेश करा दिया सहज भाई तुलसी और रुद्राक्षा जिस तुलसी और रुद्राक्षा कमधारन करते हैं वो हमें बचाने का प्रयास करता है गलत कर्मस गलत जगाह से बचा जाते है शिव कथा कर दे शंकर भगवान का इसमर्ण कर आए राजा सिही के तु शंकर भगवान के मंदिर में जाते हैं और निर्मा ले उठा कर विसर्जन करकर आते शंकर के मंदिर का इसमर्ण करते हैं पूजन करते हैं भजन करते हैं और साथ में उनका एक शोक था शिकार कर आज शिकार पर निकले और शिकार कर निकलते शिकार कर निकलते साथ में उनके एक भील जो उनका मित्र था जो वनवास में शिकार का साथ देता था उसका नाम था चंड क्या नाम है चंड वो साथ जा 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 जैसे सीह के तू भगवान शंकर की अराधना करते चंड भील दूर खड़ा होकर उनको देखता रहता कि ये संकरजी के मंदर में गए जल चड़ाया निरमाल ले उठाया उठा कर उसको विसर्जन करके आए तो चंड देख रहे श्युमाहापुरान की तथा कहती है आप अगर जल चड़ाने के लिए संकर जी के मंदर में जा रहे हो तुमें देखता ये निश्यद है जो मंदिर नहीं वी जाता होगा और धीरे देव दिदेव महादेव ने आपका हाथ पकड़ा होगा दीरे दीरे उन नती की सीड़ी पर जब आप चड़ना प्रारम करेंगे तो ये निश्चित है कि कोई ना कोई आप पर ध्यान रखा होगा और वो अगर मंदिर नहीं दी जाता होगा और बाबा देव अधिदेव महादेव ने अगर आप पर प्रिपा करना चालू कर दी तो वो भी मंदिर जाना ये निश्चित है उसे फिर एक बात कहेंगे आप किसी से मत तो कि तुम पढ़ो संसे तो बिल्कुल मर के ना कि तुम मंदिर चल तुम तो केओ मती तुम तो खुद जाओ और सिर पे पल्लू लेके और बढ़िया बंधन के आनंद से पटड़ी बटड़ी सब खोशाके फिर संकरजी के मंदिर जाओ एक दिन, दो दिन, चार दिन, आठ दिन, दस दिन, पंदरा दिन तुम जाओ तो सरी, पंदरा दिन में जब बाबा तुम को खुशियां देना प्रारम करेगा तो पडोसन खुद तांबे के लोटों को मांच के वो भी चली जाएगी तुम तो तुम तो तुमारा करम करो बस अपने करम में पीछे नहीं अचना हमें अपना दर्म करना, हमें पिछे नहीं हो करना कि हम तो अपना दर्म करना आग लगे बस्ती में हापन रहो मस्ती में क्या किसको रोग ये चादर कान के, आप अलमस्त हो कर जाएगी वो आगे वू निबाट महाराचाब चले सिही के तुने पूरे शिकार के समय पर चंड भील उसको देख रहा है सीही के तू आगे निकल गए चंड भील एक तूता फूता सा एक मंदिर था जिसके शिकर का भी ठिकाना नहीं था दिवालों का ठिकाना नहीं था चारों तरफ से तूटा पुटा था और खूब सारी उसके बेल लग रग रहे खूब सारी था पहले संकर जी के जितने ओटले थे जितने मंदिर थे इन मंदिर और ओटलों के फोटो अगर पुराने हो तो निकाल कर देखें और आज सियू कुरान सुनने के बाद उन मंदिर और ओटलों के फोटो देखना ता आपको खुशी महसुस होगी कि लोग मंदिर के दरवाजे पर खड़ेंगे पहले जिन मंदिरों में लोग नहीं जाते थे आप अकेले उस मंदिर में जाते थे उस मंदिर में कोई नहीं आता था आप अकेले जाते थे आज उसी मंदिर में आपको भी लाइम लगाना पड़ती है जल चड़ाने के ये ये शिवा थी है ये शंकर की कृपाई इसलिए करते है कली यूग नहीं जम के बोलो कौन सा यूग ये साधरन सा यूग नहीं आया है अभी तो कली यूग भी विचार में होगा मैं कहा जाओंगा करना क्या है कली यूग को भी टेंशन है कि सत्यूग आया रेता आया द्वापर आया राज्य तो हमारा आया था किसका अरे जम के तो बोलो कली यूग का पर कलिवकु को क्या मालूम था कि बीच में सप्रिमेंटी आ गया और ये शिवयु बीच में आ गया और केवल शिवयु वेसे ही नहीं आ गया नीचे से लेकर उपर तक बड़े बड़े सिंगासन पर बिटे हुए राजा भी आज संकर का गुणगान कर रहे हैं शिवयु मंदिर में जातर संकर का इसमर्ण कर रहे हैं संकर की पुजन कर रहे हैं साधर्ण नहीं है ये शिवयु बग्ती का पुछ पल है शिवयु बग्ती का पल है शिवयु कथा कथी है खंडे रहा है तूटा हुआ मंदिर बेले लटक रही हैं पत्तियां पणी हैं कच्रा पड़ा और चंजड भील उस मंदिर में प्रविश्ट कर गए और भील में अंदर जाकर क्या देखा जलादारी तो यहां रखी है और शिवलिंग वहां पड़ा दूर शिवलिंग दूर पड़ा और जब दूर पड़े हुए शिवलिंग को देखा चंजड ने भील ने उस शिवलिंग को उठा लाया उठा कर लेकर गया और ले जाने के बाद वो भील उस शिवलिंग को ले जाकर उस शिवलिंग को लेकर सीध है अपने मित्र सीह के तुके पास अब एक संशय मेरी माताओं के मन में आ जाता है द्यान देना जरब एक संशय मेरी माताओं के मन में आता है कि हम जिस मंदिर में जाते हैं उस मंदिर में अगर मान लो किसी मंदिर में नंदी नहीं है और नंदी रगदो तो कोई दोश लगेगा किसी मंदिर में हमने अगर बलफ बंद हो गया लाइक नहीं है तो हम बलफ लगा सकते शिव मंदिर में अगर संकर भगवानका शिवलिंग रखा हुआ है और वहाँ कोई वेवस्था तुमको करना है तो कोई दूसरे के आस लगा कर बिठोगे क्या कि वेवस्था कर जाएगा देवादिव महादेव से कहकर जाना कि किसी संकर के मंदिर में अगर कोई काम हो रहा है और हमारे माध्यम से अगर संकर के मंदिर में एक इंट भी लग जाए तो ये शिव की कृपाही होगी वह भंडार भरने में खाली नहीं जाता तुम जितने पर हो सकता है खत्म हो जाए क्योंकि दस हजार रुपे महीना तुमने कमाया उसमें से एक हजार गेस की टंकी का गया गोलो से यह की गलत है एक हजार रुपे ट्यूशन में गया एक हजार रुपे सबजी में गया एक हजार रुपे दूद में गया एक हजार रुपे बिमार पुन्ने कमाया, सत्राण जी कथा कराई, पुन्ने कमाया, भागवा सुनी, पुन्ने कमाया, शुपुराण सुनी, पुन्ने कमाया, तुम्ने तो बहुत सार एकटा करा, दस हजार रुपे महीने जैसा कमा कर रहा, और तुमने पाप भी तो करा, किसी को गलत द्रश्टी से दे पर शिव महापुरान का विद्धेश्वर सहीता करती है, शंकर के मंदिर में किया गया दान, शंकर को चड़ाया गया एक लोटा पानी, शंकर को चड़ाया गया एक चावल का दाना, शंकर को समर्पित किये गए एक बेल पत्र, शंकर भगवान का नाम जा, शिव के नाम का कि अब आपक नहीं होता है। शंकर का किया गया इसमर्ण कभी समापक नहीं होता है। क्योंकि जो शिव के लिए किया जाए तो कभी समापक नहीं होता है। सिंकेतु से कहा, दील, चंड, सुनो, सिंकेतु वो एक शिवलिंग मिला एको और वो जलागारी से दूर पड़ा हुआ था और मैं उस शिवलिंग को लेकर आगया हूँ, उठा कर लाया हूँ, आप देखो, कैसा है। सिंकेतु ने कहा, शिवलिंग तो शिवलिंग है, हम ये तो नहीं कह सकते कि ये अच्छा है, वो बुरा है, शिवलिंग तो शिवलिंग है, कंकर, शंकर है, बले वो कोई भी कंकर, कोई, हम ये नहीं कह सकते कि ये गलत है, कि ये अच्छा है, और अच्छे से सोच लीजिए, बहुत ध्यान लगा ना इस कथा पाप 26 तारीख को आप जो पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करोगे या अभी बहुत पूरे दुनिया में शिवलिंग का निर्मान चल रहा है जगा जगा पर बड़े बड़े शहर, नगर, गाउं, महले सब दूर पार्थिव शिवलिंग बन रहा है कहीं लाग बन रहा है, कहीं हजार बन रहा है, कहीं एक करोड़ बन रहा है कहीं बीस करोड़ बन रहा है, सब दूर शिवलिंग बना रहा है शिव पुराण करती है शिवलिंग बनाते समय हमारे भीतर ये अंकार नहीं आना चाहिए कि मैंने जो शिविलिंग का निर्मान करा वो अच्छा पडोसन ने बनाया तो एसा बना दिया डेल धपा धर दिया नहीं नहीं पडोसन ने तो नंदी नी बनाया पडोसन ने तो ये नी बनाया पडोसन ने तो जलाधारी सही नहीं बनाई पडोसन ने तो साप सही नहीं बनाया पडोसन ने तो ये सही नहीं बनाया नहीं पारतिव शिवलिंग का जब हम निर्मान करते हैं उस समय पर शिवलिंग बनाने वालों तुम होते ही नहीं शिवलिंग बनाने के लिए चाहे फुरुष शिवलिंग बना रहा हो चाहे इस्त्री शिवलिंग बना रही हो जिस समय पर हम पार्तिव शिवलिंग का निर्मान करते हैं उस समय पर माता पार्वती तुमारे इड़दय के अंदर आकर बेड़ जाती हैं और वो शिवलिंग का निर्मान करती है आप शिवलिंग का निर्मान नहीं कर सकते आप शिवलिंग नहीं बना सकते माता पारवती खुद आपके भी तर्विराजमन हो कर कर शिवलिंग का निर्मान कराती है अब पारवती तो पारवती अकेली थोड़ी ना पारवती के तो कई जन्म हुए, कभी कात्याईनी, कभी कुश्मांडा, कभी सकंदा, कभी सती, कभी उमा, इतने रूप रखें, तो संकर भगवान कभी अलग-अलग सुरूपे महाकाल में जाकर देखो तो इतना बड़ा शिवलिंग है काशी में जाकर देखो तो इतना बड़ा शिवलिंग है और सब्दूर घुम के तरंब केस वर चले जाओ तो डूढते रे जाओ बोलो सही की जलग तो शिवलिंग तो शिवलिंग कोई ने छोटा बनाया, कोई ने बड़ा बनाया, कोई ने मोटा बनाया, कोई ने पत्रा बनाया, कोई ने भारी बनाया तो यह हम नहीं बनाते यह बनाने वाला तो मेरा देवदी देव महादेव पारवती के माध्यम से जो शिविलिंग का निर्मान करवाता है वो मून अब उसमें हम को ये एंकार नहीं आना चाहिए कि मैंने जो शिविलिंग बनाया वो सरिष्ट है मैंने जो बनाया वो अच्छा है नहीं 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 उसने जो शिविलिंग बनाया या हमने जो शिवलिंग बनाया या हम जिस मंदिर में पूजन करने जा रहे हैं कोई मंदिर नया और पुरान नहीं है हम जहां संकर का गुणगान करेंगे संकर वहां पर हाजी रहे हर कंकर में शंकर समाया उसमें घूंडेने की जरुवत रही कि अच्छा की वोगोगान हम उसको जुण रहे हैं कहा ये शिवलिंग मुझको मिला है मैं इसको ठाकर ले आया हूँ इस शिवलिंग का मुझे क्या करना चाहिए आप बताओ तो सिहीं के तुने पूछा कि तुम क्या चाते हो वो बताओ तो कहा मैं इस शिवलिंग की पूजन करना चाहता है पूजन? हाँ करो मैं अपने घर ले जाओ इस शिवलिंग को हाँ, ले जाओ कैसे पूजन करना है एक लोटा जल चड़ा देना चंदन लगा के बेल पत्र चड़ा देना फूल चड़ा देना हो हो बस भोग लगाना बाबा की जम के बुलो जरा आर्थी उतार देना सम्मुक रखे आर्थी उतार देना केवल पशुपती ब्रत के जो दिये लगाए जाते हैं उनको नीचे रखकर प्रजलित कर दिया जाता है उसको उठा कर आर्थी नहीं करी जाते हैं उसको केवल प्रजलित करा जाता पशुपती ब्रत के पांचों दिये उठा उठा कर अगर माता है आर्थी करकर रख रही है भुसी का अब तुम्हें अगर आर्टी करना है पूजन करना है अराधना करना है तो कपूर आप लेकर गए हो बाती आप लेकर गए हो तो एक अलग भावग हो पर जो दीप आपने पांच लगाए हो इससे आर्टी बाबा की नहीं उतानुआ तो बस गज़े उसका सिम्ग में आर्थी के समय पर घंटी बजाई जाती है, जिसको गरुण घंटी कहा जाती है, क्यों बजाते हैं? कारण क्या है? शिव महापुरान की ये राजा सिहे केतु की कथा का इसमन करना कि उस घंती का महत होती है क्यों बजाते हैं घंती किसलिए बजाता उसका कारण क्याद कि घंती की आवाज जैसे अरिवार के लोग घर के लोग खुटुम्ब के लोग श्रवन करें दोड़ कर उसार्ती में सम्मिली तो घंती का नाविस लिए करा जाता है कि कोई हमारे घर में नेगेटिव उरुजा हो वो चली जा घंती का नाविस लिए करा जाता है कि हमारा हिर्दय चित वर्ति मन के सब परमात्मा की और अगरसर हो जाया चंड भील जाने लगा राजा, सींके तु को लगा कि मित्र है, थोड़ी सी हसी कर ले और हसी उड़ाने के चक्तर में, थोड़ी सी हसी करने के चक्तर में सींके तुने कह दिया जा रहे हो एसी पूजन कर लेना और सुनो संकर भगवान को प्रती दिन ताजा चिता की भस्म लगती है चड़ाना कैसी भस्म ताजे चिता की भस्म लगती है संकर भगवान को चड़ाना उसने का ठीक है और वो भक्ती में डूप गया समय आया, 15-20 दिन वो घर में पूजन करता रहा, उसकी पत्नी भिलनी, जो पूजन करना नहीं जानती थी, अराधना करना नहीं जानती थी, भजन करना नहीं जानती थी, केड़तन करना नहीं जानती थी, मंत्र जाप करना नहीं जानती थी, इस्मरन करना नहीं जानती थी, ना दो नौरा बाबा सब दुख काटो मारा ओ बाबा सब दुख काटो मारा शीव शंकर जपु तेरी माला बोले बाबा जपु तेरी माला बोला सब दुख काटो मारा बील भी भगवान शंकर के अराथना में लग गया एक दिन बिल्नी ने पूरी पूजन की ठाली तयार कर पिरभर दी पूरी पूजन की तैयाली बिरले ने तैयार कर रही तो पती आया चंद ने आकर देखा इसमें भस्म तो ही नहीं पत्नी बोली आज चिता की भस्म नहीं मिली मैं गई थी सम्षान भस्म नहीं बस्म नहीं मिली मैं जाता है लेकर आता है और देखो वो चंद भील गया बस्म लेने के लिए जैसे सम्षान में पहुचा गया जैसे पहुचा जाकर देखा तुँ आँ बस्म नहीं भस्म नहीं है अब इसको यह नहीं मालूम कि भस्म नहीं है तो अपन कोई काम करना चाहिए बगवान के बरोसे पर छोड़ देना चाहिए कि जो कुछ भी तूने दिया है मेरे शम्भू जो तूने मुझे प्रदान करा है मेरे बाबा वो मेंने यहां समर्बित करा है अगर कोई बस्तून नहीं है तो हमें देवदीदे महादेव को चावल कर जब दाना चड़ाए तो चावल के दाने को चड़ाते समय कर देना चाहिए पत्रम कुश्पम समर्बित हमारे पास में नहीं है जो आपने दिया हमने वो समर्बित कर दे अब भस्तून नहीं पती गया देखने के लिए लोट कर आया बापिस जब लोट कर आया आकर देखा उसमे तो क्या देखता है कि चिता की भस्तून नहीं मिली तो आँच में आसू बरकर आँख में जल बरकर गर पर बेट कर भगवान के सामने शिवलिंग के समूख में रो रहा था पतनी ने पूचा हुआ क्या ये तो बताओ आज भस्म नहीं मिली भस्म नहीं मिली तो मत मिलने तो क्या दिक्कत है हम एक काम करते हैं कुछ और चड़ा रहे थे पतनी नहीं मेरा नियम तूट जाएगा भस्म नहीं चड़ाओंगा तो भस्म कहां से आया है पतनी ने समझाया पती को पती बोला मैं मर जाता हूँ अगर तुम चले जाओ के तो भस्म कौन चड़ाएगा पिर शिव को इतने में धर्म पत्नी ने कहा एक काम करते हैं अपने एक काम करते हैं क्या एक काम करें ये मकान ये घर पुराना हो गया है इस घर में मैं आग लगाती हूँ और इस घर के अंदर मैं प्रवेश्च कर जाती हूँ मैं जब जलकर भस्म हो जाऊं तो मेरी भस्म तुम शिवजी पे चड़ा देना और भिलनी मकान की तीन परिक्रमा करकर घर में आग लगाकर उस घर में प्रवेश करने को तयाद हो गई पर पती कहता है कि एसा मत करो क्यों एसा कर रही हो बस्म का अपन इंतिजार करते हैं कहीना कहीन बस्म तो प्राप्त हो ही जाए कहीना कहीन बस्म तो मिल भी जाए अपन इंतिजार करते हैं और रुको अभी कहीना कहीन से बस्म जरूर आई पत्नी ने इंतजार करा पती ने इंतजार करा पर भस्म नहीं आई भस्म प्राप्त नहीं पत्नी ने फिर पती को समझाया भिल्ली ने मकान में आग लगाई प्रवेश कर गई भस्म तयार हुई पती आँख में आसू भर कर संकर भगवान के शिवलिंग पर भस में चड़ा रहा था राजा पर मालूम पड़ा कि मित्र को मेरे जो हसी में कहा था उसकी पत्नी भस में होकर भस में चड़वा रहा आँख में आसू सिंकेतू के भर गए रोने लगा सींके तुकि मैंने जरासी हसी करी थी शंकर के भक्त के लिए जरासी हसी और दुनिया जिस पर हसी है दुनिया जिस पर उंगली उठाती है दुनिया जिस पर हसी है दुनिया जिसका उपहास उड़ाती है दुनिया जिसकी फितोली करती है एक दिन वही देवत तुल्य बन कर जगत में पुजा जाता है जिसकी हसी उड़ी जिसके उपर उबनी उठाई हनमान जी महराज लंका में गए लंका में जाते सी हनमान जी महराज को जब बंदन में बांद लिया और बंदर में बांदने के बाद हनमान जी की जो हसी उड़ना चालू करी अरे ये बंदर ये बंदर ये बानर कर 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 लोग काली बजाएं हसें टोंडी बजाएं नबाडे बजाएं बंदर बंदर कर कर हनमान जी को पुकानने लगे हनमान जी को छेड़ने लगे कोई हनमान जी को यहां से पकड़े कोई वहां से पकड़े हनमान जी की हसी उड़ने लगी और फिर लंका में जब हनमान जी ने अपना जो सो रूप विरधी करी जो रूप बनाया जो विशाल रूप का दर्शन कराया तो सारे लंका पुर्वासी हाँ जोड़के ठाली ले लेके आगाए ये तो कहीं का दे होता है ये कहीं का दे होता है उड़ाए दुनिया के लोग असी उड़ाए अब शब्स कहने वाले कहते रहे ताने देने वाले देते रहे आड़ा तेड़ा कहने वाले कहते रहे ये दुनिया की वीत Mitchina Hal violent कहता रहे गा अब सिहीऌके तुने हसी बड़ाई पत्नी उसकी testing सिहीज़़ाय कि ने चड़ायी कभी चड़ाय कि ने चड़ाया मालूम नहीं पर उसने इसके बचान पर विश्वास रखतर भसम चड़ायी और चड़ाई पतनी मर गई उसकी भसम संकर भगवान को चड़ाई बस चड़ाने के बाद इसका नियम था आरती करता था और आरती करने से तहले घंटी वजाता था घंटी वजाते समय सबको आवाई लगा देता था सब को बुलाता था कि मेरी काकी आ जाओने काका आ जाओने भुआ जाओने भुआ जाओने भुपा जाओने नाना जाओने आज भी हमारे आरती करते समय नियम है कि घर का व्यक्ति जब आरती करता है फिर परिवार के लोग आ जाते है आरती कि थाली उसको दे दी जाती है फिर इसने आतिकरि उसको दिया तो इस सिह के मित्र धीलने रोच का नियम था कि भगवान की आतिकरते समय सभ को बुला इस नहीं सबको बुलाते उसका नियम था आथनिंहें पत्नी की लगाता था कि सुनो आर्ती प्रारंब हो रही है आज आओ जल्दी आओ और आज ये भूल गया कि मेरी पत्मी तो जलकर बस्म हो गई थी बस आर्ती की थाली हाथ में थी और चंड ने पुकारना प्रारंब करा सुनती हो देवदी देव महादेव की आर्ती प्रारंब हो रही है जल्दी आओ जल्दी आओ और आर्ती सुरू ही भगवान शंकर के शिविलिंग के उपर दीव की बाती जाती है और पत्मी दोड़ कर चले हुए मकान में से बाहर निकल कर आजाती है धादकते हुए उस अगनी में से पत्म निकल कर बाहर खड़ी हो जाती है पती की आर्ती के समय पर जब ठाली पत्मी ने हाथ में ली पती देवदी देव महादेव को देखता है और अपनी धर्म पत्मी को देखता है ये कौन आगए आर्ती पूरी होती है पती ने देव अधिद्यो महादेव को प्रणाम करकर अपनी धर्म पत्मी से पुछा तुम कहां से आ गई तुमारी चिता की भस्मत तो शिवजी को चड़ाई है पत्मी करती है मैंने जब मकान में आग लगाया आग लगा कर जैसे ही पहला चरण मेंने अंदर रखा रखते से ही एक बुढ़ा सा बाबा और एक बुढ़िहा सी मा अपनी गोदी में अपने पल्लू से मुझे ढखकर अंदर सुलाली और मेरी नींद लग गई थी मुझे नहीं मालूमत कि क्या हुआ जैसे भी वो बहन ने कहा कि डूम गिरा पंडाल गिरा विजली चंकी पानी गिरा हवा तेट चली पंदरा मिनिट में कहा तेहसनेस हुआ मैं उस तेंट के अंदर थी पर ये पता नहीं पड़ पाया कि मुझे बचा कौन रहा कौन था कहां से आ गया हुआ कैसे आ गया हुआ ये बेटी वेंटिलेटर पर पड़ी थी कहां से शिवा गया कहां से बचा लिया वो गाय लकवा लग गया था नीचे गिर गई थी सारे डाप्टरों ने कह दिया नहीं उठेगी पर बाबा का नाम लेका उठी तो सरीना तो कहां से शिवाता है कैसे शिवाता है कहां पहुच जाता है पत्नी से पूछा तू कैसे आ गई कहां अंदर अगनी में कोई बुढ़ा और बुढ़ी वेटे हुए थे और मुझे बचा जा और कहते हैं जा आर्ती चलू हो गई उठो, आर्ती हो रही है, जाओ, मेरे घर के बेटा और बेटी से निवेदन है, मेरे घर के बुजरगों से निवेदन है, मेरे घर की बहुओं से, घर के युवान बेटा बेटियों से निवेदन है, जिस समय तुमारे घर में आर्ती की अवाज आए, तुम नहाए कि ना उस आर्ती के समय पर उस दिये की एक छलक पाने के लिए माय के सामने उस भगवान के समने जकर खड़े हो जाना दुनिया का आदा दुख तो समापत हो जाएगा आदा दुख समापत हो जाएगा आज मंदिरों में मसीनों से आर्थी करी जा रही है नगाडे मसीनों से बज़ रहे है घंटियां मसीनों से बज़ रही है जरा उस आर्थी के महत्व को तो समझो कि पहले गाउं में जब आर्थी होती थी पूरे गाओं के घर से एक एक व्यक्ति उस आर्थी में पहुचते थे सब नहीं जा पाते थे तो एक घर का व्यक्ति पहुचता था क्यों पहुचता था कि जब वो आर्थी में से आता था तो आर्थी की बलेयां लेकर जब वो घर में पहुचता था उसके आरती की बलियां लेते समय हाथ में जो आँच लग जाती थी कपूर की लो लग जाती थी वो घर के जिस अंग पर घर में जहां जहां वो हाथ लगता था उस घर से अला बला सब चली जाती थी क्यों करते हैं कि आरती में जाओ कितने दुख अपने हाप मिट जाते हैं अपने बेशे हैं मंगल मंगलकारी रूप है मंगल मंगलकारी अवधोत नाम तुम्हार भोला सब्रुके काटो मार तारका सुर के तीन बेटे तारका अक्ष विद्म माली कमलाक्ष की तीनों समाप्त हो जाते हैं बाबा देव अदिदेव महादेव के बरिश्वर भादेव पशुपती नात के रूप में विराजमान हो जाते हैं पशुपती नात के रूप में जब भगवान जनकर विराजमान हो गए भगवान शीव विराजीत हो गए आगे वर्णन आया बिदल और उत्पल इन दोनों असूरों का संघार भगवान माता पारवती ने कुंदुक का प्रहार करकर करा तो शीव जी का नाम कुंद कैश्वर महादेव पढ़ गए क्या नाम करा कुंद कैश्वर महादेव पहले भी आपको बढ़न करा कि कुंद कैश्वर महादेव रोग मुक्ती के लिए और शरीर में अगर कोई बहुत बहुत जाड़ा तकलीफ जब होने लगती है तो कुंद कैश्वर महादेव का इस्त्मरण किया जाता है इसके बिना संसार का कोई सुख हमें मिले तो हम नहीं जाने पर इतना जरूर है कि तेरी कृपा बिना नहीं ले एक भी अनू ले थे हैं स्वास्त तेरी कृपा से दनो दनो थे नहीं मातब झावती जी ने जो कुंदू का परहार करillar शिव जी का नम क्या पड़दया जनके भूलिए जरा कुंद कैश्वरा हम पहले री काता में कहें आज फिर कहते शंकरजी के मंदर में जाओ और मान लो तुमारे श्रीम में कोई रोग है बिमारी है तुम दवाई खा रहे हो दवाई खाओ मना नहीं है डॉक्तर को दिखाओ मना नहीं है सारी जाचे कराओ मना नहीं है पर कर्म करते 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 थोड़ा सा विश्वास शंकर पर भी हम ज़्यादा नहीं करें हम तो करें थोड़ा सा भी रख लोगे थोड़ा सा चार ठाली में स्वादला देता है थोड़ा सा बगार डाल में स्वादला देता है थोड़ा सा जामन दही जमा देता है तो थोड़ा सा तुमारा विश्वास ये निश्शित है कि जो बिमारी है उसको समा तक करकर मानेगा ये निश्चिता है आप थोड़ा सा विश्वास तरकोश है जादा भी नहीं लग सकते तो थोड़ा को लग सकते जाओ उसके दरवाजे पर उसकी चोखट पर उससे बिंती करो उसके चरणों में जाकर बिनाये करो सुने जाओ थोड़ा सा विश्वास करो कई लोग करते हैं गुरुजी तो सीदा बोलते हैं कि शंकर पर पूर्ण भरोसा बहुत ज़ुरी है और फिर कहेंगे वो विश्वास वो भरोसा डामा डोल होने वाला मत रखना कि थोड़े दिन तो तुम संकर जी के मंदिर गए थोड़े दिन तो तुमने अरादना करी थोड़े दिन तो तुमने भक्ति धारन करी थोड़े दिन तक तो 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 पुंद कैश्तर महादेव के नाम से इस्मर्ण करकर हे देवधी देव महादेव ये दवाई में डॉक्टर साथ की खा रही है पर बाबा इसको अम्रत कर देना इसको कुछ ऐसा बना देना कि मेरे शरीर का रोग मिट जाए दवाई वो ही खाओ जो डॉक्टर लिख रहा है दवाई वो ही खाओ जो डॉक्टर ने बताई है पर उसके साथ में वो दवाई के साथ में शंकर बगवान का विश्वास दड़ी ती शिवका विश्वास दड़ी शंकर बगवान के पर दिश्वास दड़ी शम्भू शरने बड़ी मांगू फरी देखरी दुख कारो दया करी नदर्शन आख